Hello students, a very good morning to all of you. एक बार फिर से आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the scholars house में। तो स्टूडेंट्स, आज की इस छोटी सी क्लास के अंदर हम एक arithmetic Progression की केस स्टडी डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सभी लोग ध्यान से इस केस स्टडी को एक बार पढ़ लेना, ऑलराइट, और इस क्लास को एक बार शेयर भी कर दें अपने अपने दोस्तों को। तो चलिए यहाँ पर देखिए, केस स्टडी आपसे कह रही है, do you know we can find AP in many situations in our day to day life. अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। One such example is a tissue paper roll. तो देखिए, एक टिश्यू पेपर रोल का एग्जाम्पल लेते हुए इन्होंने केस स्टडी डिस्कस कर रखी है, ठीक है, किसकी, arithmetic Progression की, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ चीजें लिखी गई हैं जो आपको लिखनी पड़ेगी, ठीक है, आपने अपने आंसर शीट में भी, ऑलराइट। देखिए, सबसे पहले चीज क्या यहाँ पर लिखा गया है कि जो फर्स्ट टर्म जो है वो है कोर का डायमीटर, ठीक है, diameter the core of the roll. अच्छा देखिए स्टूडेंट्स क्या है, पहले लिख लेते हैं फिर आपको समझाता हूँ। फर्स्ट टर्म आपको क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि diameter of the core of the roll. देखिए स्टूडेंट्स, कोर का मीनिंग क्या है, कोर का मतलब पता है हम लोग को, इंटरनल पार्ट किसी चीज का, ठीक है, इंटरनल पार्ट, जैसे सिलेंडर, सिलेंडर का इंटरनल पार्ट, ठीक है, जो भी है वो उसका कोर है। So diameter of the core of the roll. ये रोल क्या है, ये रोल सिंपल सा रोल क्या है स्टूडेंट, देखिए आपने देखे होंगे ना टिश्यू पेपर्स, ठीक है, रोल होके आते हैं ना, तो आपने ये भी देखा रोलर होता है उस पर, ऑब्वियसली रोलर होता है उस पर। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से होता है, मैं आपको छोटा एग्जांपल दे रहा हूँ। मान लीजिए इस तरीके से है का आप लोगों का एक, इसे कार्डबोर्ड से बन रहा था ऐसा, किसका भी हो सकता है, प्लास्टिक का या फिर कार्डबोर्ड का, ठीक है, आप लोग देखे होंगे। चलिए तो ऐसे मान लीजिए कुछ, ठीक है, ये हो गया आपका, तो ऐसे करके होता है। और इसके ऊपर, इसके ऊपर क्या होती है, इसके ऊपर क्या होती है, ऐसे करके जो शीट्स होती हैं वो रोल्ड रहती हैं, ठीक है, रोल्ड रहती हैं इसके ऊपर शीट्स। चलिए स्टूडेंट, तो ये है कुछ इस तरीके से आपका। तो यहाँ पर ध्यान सुनना, आपके पास क्या क्या चीज़ें गिवन है उसको भी लिख लीजिए। और आपसे कह रहा है कि and twice the thickness of a paper, जो टिश्यू पेपर की जो थिकनेस होगी उसका दो गुना क्या आपको बताएगा, कॉमन डिफरेंस, इस एपी का कॉमन डिफरेंस बताएगा। सो इट मीन्स आपको एक चीज़ और दे रखा है कि two into thickness of paper is equal to C D लिख देता हूँ, कॉमन डिफरेंस, ठीक है, आसानी से करेंगे इस क्वेश्चन को। Yes, one more thing is given जिससे आपका आंसर फाइंड होगा। सम ऑफ nth टर्म आपको दिया हुआ है इस क्वेश्चन के अंदर, 0.1 n square plus 7.9 n, कितना, 0.1 n square plus 7.9 n। चलिए स्टूडेंट्स, अब यहाँ से आपको क्या फाइंड करना है, देखिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और सॉल्यूशन, सॉरी सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन में आपसे कह रहा है find its nth term, sorry what is the nth term of the sequence. देखिए सीक्वेंस का nth टर्म बताइए।
देखिए सीक्वेंस का nth टर्म बताना है आपको। तो nth टर्म का वैसे मतलब क्या है, अगर आपसे nth टर्म क्वेश्चन में ना बोला गया हो और आ, ये बोला गया हो जनरल टर्म फाइंड करिए, तो दोनों चीज़ें हैं एक ही हैं, ठीक है। सो मतलब जो nth टर्म है वही आपका जनरल टर्म है, तो आपको nth टर्म फाइंड करना है। सबसे पहले चल लिखते हैं यहाँ पर कि आप nth टर्म फाइंड करिए, तो पहले क्वेश्चन का आंसर निकल जाएगा nth टर्म। वैसे होता है क्या, a plus n minus into d. अब ये कैसे आएगा, जब तक ए और डी नहीं आएगा तो कैसे आएगा बताइए, जब तक ए और डी ही नहीं होगा तो कैसे होगा, ठीक हो गया। तो पूरी लड़ाई किसकी है अभी, ए और डी निकालने की। तो आइए लड़ाते हैं इन क्वेश्चंस को, ठीक है। चलिए इन वैल्यूज को आपस में, तो S1 जो होगा वही आपका A1 होता है, तो 0.1, बहुत सिंपल चीज़ है, यहाँ पर 1 आ जाएगा, यहाँ भी 1 आ जाएगा, क्योंकि 1 का स्क्वायर पता ही है, चलिए ऐसे लिख देते हैं, तो 7.921, तो ये आएगा, देखिए ये 1 1 ही जाएंगे और यहाँ से आपका आ जाएगा 8.0। तो सुन देखिए जो S1 है वही आपका A1 है। अच्छा ये जो A1 है स्टूडेंट ध्यान से, डायमीटर ऑफ द कोर है, ये जो कोर है ना देखिए अंदर वाला पार्ट, ये बस इतना ये है आपका, इसको मैंने A1 कह दिया। इसने ऐसा कहा है, इसने ऐसा बोला है, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऐसा है तो आपको मानना पड़ेगा, ठीक है। सो A1 क्या है, diameter of the core of the ruler. तो मैं इसको अगर कैपिटल डी से डिनोट कर दूं कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले आपको A1 तो हो गया, अब आप A2 फाइंड करिए, तभी तो आपके पास कॉमन डिफरेंस भी आएगा। तब देखिए A2 कैसे फाइंड होगा, A2 तो हो ही नहीं सकता ऐसे, अगर A1 प्लस A2 होगा तब आप लोग A2 फाइंड कर सकते हैं। तो A1 प्लस A2 होता है क्या, S2 तो होता है sum of first two term, तो S2 इक्वल टू यहाँ से निकाल लीजिए 0.1, ठीक है, 2 का square plus 7.9 n sorry 2। तो जब मैं यहाँ से देख रहा हूँ उसको सॉल्व कर रहा हूँ तो ये टू टू जा फोर, जीरो पॉइंट फोर हो गया और प्लस ये 15.8 आ जाएगा और यहाँ से आपका 16.2 भी आ जाएगा। अब देखिए इसमें जो S2 होता है वो एक्चुअल में कौन होता है, S2 कौन होता है, S2 is how much, A1 plus A2, मतलब sum of first two term. तो यहाँ पर आप लोग देखिए 8 रख दीजिए, तो 8 plus A2 is equal to 16.2 और यहाँ से आपको A2 भी कितना मिल गया है, 16.2 माइनस 8.2 मिल गया है, ठीक है स्टूडेंट्स, कितना मिल गया है 8.2, दिख रहा था नीचे आप सभी को। चलिए जल्दी से करते हैं। So A2 is equal to 8.2 centimetre. Alright, very good. चलिए सो ये आपके पास A2 आ चुका है। तो अब क्या करना है आपको, D, अच्छा D तो पता ही है D कैसे निकलेगा, A2 माइनस A1 करके आप लोग D निकाल दीजिए। सो ये आएगा आपका 8.2 माइनस का 8.0, तो यहाँ से आपका 0.2 आ गया, ठीक है, कॉमन डिफरेंस। यस, देखिए बहुत चीज़ निकल जाएंगी, मतलब थिकनेस भी आपकी निकल जाएगी अगर क्वेश्चन में पूछा होगा तो आप लोग थिकनेस भी यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। अब देखिए क्या पूछा गया है सेकंड क्वेश्चन के अंदर, आपसे कहा है कि रेडियस बताइए, ठीक है। So radius of the core, so core का radius, radius of the अब ये तो सिंपल ही है, अब कोर का रेडियस क्या होगा, जो भी इसका डायमीटर उसका आधा कर लीजिए, और हमने डायमीटर निकाल भी दिया है। First term is a diameter, so A one is the diameter, ये एक्चुअल में हो है कौन, डी ही है, ठीक है, ए वन इज डायमीटर। तो यहाँ पर ध्यान से सुनना आप सभी लोग कि जो आपका डायमीटर है वो निकल चुका है, ठीक है। ये डायमीटर कौन है, ए वन ही तो है, तो आप लोग निकाल सकते हैं इसको। रेडियस कैसे नहीं लगा, ए वन कितना है, एट बाई टू, तो यहाँ से आपको कितना आ गया है, चार सेंटीमीटर का ये भी आ गया। लीजिए भाई, ठीक हो गया, वेरी गुड। चलिए ठीक, तो फोर सेंटीमीटर हो चुका है। तो अब क्या निकालना है, ये आपकी इच्छा है। देखिए आप इसको सेंटीमीटर लीजिए, मीटर लीजिए, ऐसा तो क्वेश्चन में कहीं दिया नहीं है, ठीक है, कि यूनिट किस में लेनी है। आप लोग लिख सकते हैं फोर यूनिट्स या फिर फोर सेंटीमीटर, तो फोर सेंटीमीटर ले लेना, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर क्या करा जाए, क्या निकालना है, now to find A N, ठीक है। अच्छा सेकंड तो मैंने, अच्छा मैंने तो ए एन निकाला ही नहीं ना अभी, तो, तो गलत हो गया। चलिए ए वन निकल जाएगा, ठीक है, मैं तो सेकंड क्वेश्चन के पीछे पड़ गया। तो ए वन निकाल, सॉरी यहाँ पर ए एन निकाल दीजिए, ए एन यहाँ पर आप ए और डी रखेंगे तो आपको फर्स्ट टर्म भी यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। तो मैंने सेकंड निकाल दिया, फर्स्ट तो निकाला ही नहीं। चलिए तो फर्स्ट निकालने के लिए कुछ नहीं करना है आपको, A N is equal to A plus N minus one into D. तो यहाँ पर ए कितना आपके पास एट है, एन माइनस वन और ये है zero point two, zero point two N minus का जीरो पॉइंट टू और एट ये कितना आएगा seven point eight plus zero point two N. देखिए इसमें इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यही है कि आ, ये आपका जनरल टर्म है। जनरल टर्म से क्या मतलब है कि यहाँ से आप एपी की सीरीज जो है वो फॉर्म कर सकते हैं, ठीक है, आप बना सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर वन रखेंगे तो आपको फर्स्ट टर्म मिलेगा, एन के लिए टू रखेंगे तो आपको सेकंड टर्म मिलेगा। चलिए अब इसका थर्ड पार्ट को थोड़ा सा समझने की कोशिश करना अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन, ठीक है, हमें ऐसा लग रहा है, ध्यान से देखना, ठीक है, जो कि करेक्ट भी है। इसको आप देख लीजिए एक बार अच्छे से। चलिए मैं इसको रफ कर रहा हूँ अब, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। फर्स्ट टर्म का ध्यान देना कितना है आपके पास, फर्स्ट टर्म कितना है आपके पास, एट, एट है, ठीक है, और सेकंड टर्म आपके पास कितना है, एट पॉइंट टू है। देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर अगर फर्स्ट टर्म आपसे कह रहा है, इसको मैं रफ करता हूँ, ठीक है, तुमने सब निकाल ही दिया है, छोड़िए। तो इसका थर्ड पार्ट में कह रहा है आपसे, इसको देख पहले पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं कि what is the diameter of the roll roll when one tissue sheet is rolled over it. जब उसके ऊपर एक टिश्यू शीट रोल हो जाएगी तो देखिए स्टूडेंट, जब आपको फर्स्ट टर्म कोर का डायमीटर बता रहा है, जब आपको फर्स्ट टर्म, देखिए ये पहला टर्म क्या बता रहा है, इस रोलर का जो कोर है, अंदर का जो पार्ट है उसका डायमीटर बता रहा है, तो ऑब्वियसली इसका सेकंड टर्म आपको क्या बताएगा, डायमीटर बताएगा रोलर का, ठीक है। सेकंड टर्म भी डायमीटर ही बताएगा अगर फर्स्ट टर्म बता रहा है तो ऑब्वियसली, लेकिन सेकंड टर्म जो है आपका वो डायमीटर किसका बताएगा, जब उसके ऊपर एक शीट रोल्ड हो जाएगी, ठीक है। So according to according to this question हमें ऐसा ही लग रहा है बिल्कुल, और बिल्कुल सही भी है। तो अगर मैं यहाँ पर एक शीट इसके ऊपर रोल्ड कर दूं, मान लीजिए ये, ठीक है, यहाँ पर एक गैप मत बनाना, मतलब एक शीट है मान लीजिए, कुछ ना कुछ थिकनेस भी होगी शीट की, ठीक है, वो कार्डबोर्ड की थिकनेस अलग है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इस शीट की थिकनेस अलग है, ठीक है। तो उस हिसाब से स्टूडेंट्स ध्यान देना, उस हिसाब से अगर फर्स्ट टर्म कोर के डायमीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है तो ऑब्वियसली जो सेकंड टर्म होगा A two is the diameter of roll when one sheet, कौन सी शीट, टिश्यू पेपर की, one sheet is rolled over it. इतना सबको समझ में आ गया? हम्म, बताइए। तो चलिए हम यहाँ पर लिखते हैं ए टू क्या है आपके पास, कितना है आपके पास, एट पॉइंट टू सेंटीमीटर, मैं ऐसा लिख सकता हूँ, ठीक है। डायमीटर मैं सेंटीमीटर से रिप्रेजेंट कर लिया, ठीक है स्टूडेंट। चलिए तो इस बात का ध्यान देना, आप कुछ भी लिख लीजिए, या तो मीटर लिख लीजिए, सेंटीमीटर लिख लीजिए, शायद क्वेश्चन में दिया होगा। तो अब इसका और वाले पार्ट में बोला गया है कि what is the thickness of the sheet, उस शीट की थिकनेस कितनी होगी। कॉमन डिफरेंस आपने अभी भी फाइंड कर लिया है, तो two into thickness is equal to G, common difference कितना है जीरो पॉइंट टू आया, तो thickness zero point two by two. Student अगर आपको नहीं आ रहा होगा ना क्वेश्चन समझ में, तो आप लोग अभी जस्ट का काम करना, इस नंबर पे सभी लोग टेक्स्ट कर लेना और मुझसे पूछ लेना, ठीक है, मैं इसको बता दूंगा और अच्छे से आपको, अगर नहीं आया हो तो। वैसे कुछ नहीं है इसमें समझने लायक, ठीक है। चलिए, सो zero point one centimetre, so T कितना है, अगर मैं सेंटीमीटर कह रहा हूँ उसको, ठीक है, तो शायद इस क्वेश्चन में कहीं ना कहीं दिया होगा कि आपको सेंटीमीटर में है ये सारी values. So T is equal to कितना, 0.1 सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहाँ से देखिए, अगर आपसे ये भी क्या पता है पूछ लिया जाए कि इसको मिलीमीटर में बताइए, क्योंकि ज़्यादातर थिकनेस जैसी जो चीज़ें होती हैं वो मिलीमीटर में ही आती हैं, मार्केट में भी आपने देखे होंगे, ठीक है। चलिए, तो एक रिलेशन याद रखना है आपको, पहले एक मीटर में थाउजेंड मिलीमीटर होते हैं स्टूडेंट्स। चलिए, और यहाँ पर तो मेरे पास सेंटीमीटर है, तो 100 सेंटीमीटर में, मतलब एक मीटर 100 सेंटीमीटर होता है, तो एक दो तीन मिलीमीटर, दो जैसे दो जीरो कैंसिल कर दी, कर दीजिए, एक सेंटीमीटर 10 मिलीमीटर के बराबर हो गया, तो इसका मतलब स्टूडेंट्स यहाँ से जीरो टू टेन, तो ये आपका एक मिलीमीटर आ गया। सो थिकनेस कितनी आ गई इसकी, एक मिलीमीटर। तो चलिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया एंड आई होप कि आपको समझ में भी आ गया होगा, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए टेक केयर, आप लोग इस क्वेश्चन को ध्यान से एक बार देख लीजिए, ठीक है। चलिए ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए यहाँ पर मैं आपसे कह रहा था ये, ठीक है, तो ये चीज़ मैं कह रहा हूँ आपसे, देखो तो जो सेकंड टर्म ये है आपका, ठीक है, ठीक है ना। अब ये है जो डायमीटर की जो बात कर रहा है ना वो आपसे, जो डायमीटर की आपसे बात कर रहा है वो ये है वो डायमीटर, ठीक है। जब one sheet is rolled over it, तो अब आपका डायमीटर ये हो जाएगा ऐसे करके, ठीक है ना, और जो, जो कि सेकंड टर्म होगा। चलिए स्टूडेंट्स, समझ में आ गया होगा आप लोगों को। चलिए।